फरिदावाद नगर निगम के चुनाव अब दहलीज पर आ चुके हैं ऐसे में उम्मीदवार घरगर जाकर लोगों से वोट की अपील कर रहे हैं फरिदावाद के वार्ड नंबर 22 से पाश्रत पर प्रत्याशी देविंदर अगरवाल ने नहरपार इलाकी में जन संपर्ख किया और लोगों से वोट देने की अपील की वहीं सराइख वाजा मार्केट में भी देविंदर अगरवाल का नोटों की माला पहना कर लोगों ने स्वागत किया और मार्केट के लोगों ने उन्हें जिताने का आश्वासन दिया जन समर्खन तो जिदर जा रहे हैं उदर अपने आपी एक नई उमंग भार लेकल के आ रही है पबलिक में से कि जो बाइस साल के गली नाले जो ये तूटे फूटे है जिनके काम नहीं हुए ओ जनता वदलाप चा रही है तो आप क्या करेंगे सबसे आप माली जे पारसाथ जीतते हैं तो उसके पहले आप किस छेत्र लिगाय ध्यान देंगे सबसे पहले नो तारिक को मेरा एक ही वो होगा सबसे पहले पूरे अपने बाइट नंबर2 की जितनी भी समस्याव करूंगा यftig एपनी जनता से सबसे अनुरोद करूंगा कि आप मुझे समस्याव बताएं पर मैं उनका सेवक वहने उनका काम नाली कि या क्या समस्था है वार्ट नुमर बाइस में सबसे बड़ी समस्या आज हम यह पर लागाओं में चट जन्नकर की कलोनियों में सर्वे कर रहे हैं यहां पर तूटी-फूटी सडके यह देखिये कैसा भेता हुआ पानी है एक वार हिदर भी संपाइद देखिये आप कैसा भ पिस लिए इस जन्ता से अन्वोद है कि अपना आशिरवार परदान करें करें इसको बात नी बताने को सब्सक्राइब कर देखर देखिया है क्या समस्था नालिया यह नहीं है जिस शड़क कुन नाली पर नहीं है ना गली अमनिये क्या बना हुआ है यह कूंसी शुग्दा तो प किसको देए? हम लोगो उने में कही अणाई कै कि भॉट हम ने देए रहते हैं तो वहा का बोट है हम जाने हैं पाट के लिए पेचानप्त्र के लिए वह लोग सब देते हैं